हेलो दोस्तों गोट इविनिंग मेरी डूसरी ब्लॉग वीडियो मतलब रेसीपी वीडियो में आप सब को स्वागत है और नमस्कार होको लूगे मूर और इन्नोइटी वीडियो लोगे अपना लोग होको लूगे स्वागतम जोना इस सू आप में लेके आ रहे हूं आपके ल चलिए मेरे वीडियो देखते रहे हैं तो दिन जिन को मेरे वीडियो पसंद आए आप सब लोग मेरे वीडियो में लाइक जरूर करें और बहुत चरी अच्छा लगता है तो कोमेंट करें तो चलिए सलते हैं पहले से मतलब स्टार्टिंग से तो मैं सुभी साम को जो हम अं तेयारी किये थे यह सजीना है सजीना का सास रुपिया का में लाया था मम्मी के साथ गये तो मुझे देखके खाने कामने किया तो जो रोज रोज मम्मी अगर यह सब लाते तो मम्मी साफ करते हैं तो मुझे लगा मम्मी को नहीं बोले हम खुट कर लेते हैं तो कि मम्मी हमे तो मुझे ये करने में अधा गंता से सल्वान किया था फिर ममी आ गया ममी मुझे हैल्प किया तो इसके साथ हम देंगे आलू और अधा लसून का पेस्ट दे के बनाओंगी बरियासे बस वही था रहेगा सैन मैं मसली दे दूंगी छोटा मसली लाया था ममी तो वह बिदे तो गाइस हम लोगे ममी भी हल्प किया तो इसलिए जल्दी जल्दी हो गया फिर राच को बनाने के लिए भी प्रेडि कर रहेते हैं ये मेरा कराही में और गरम हो गया थोरा से ओल्दी है तो इसके बाद हम लोग मसली लाया था नमी तो तमसली उसको भी रखें इसी मेरेने के लिए तो ये है अजालसुन का पेस टमाटर और प्यास का तक हम रेडी करके रखें और ये हैं आलू और सजीना प्यास दे दे ओल में प्यास को तो अच्छे से ढूंगी और जब तक प्या और ये घज्य कि देंग कि उस्ट हम को तुम है यजिये को अच्छे से से पर लगशितार एफीर के लागशन के एतार से अंनलू कर दोने हैं तो गाइस अब तुक दीख सकते हैं मेरा प्यास अच्छे से ब्राउन कलर हो चुका था अधा पक चुका था उसके बाद मेने दिया अलू और सजीना और इसके अच्छे से दोनों तरब से हिला के मिलब टेल में मिक्स कर लेंगे उसके बाद देंगे हम थोरा सा नमक देंगे और थोरा सा हल्डी देंगे फिर मैंने डिया अधा लसूल का पेस्ट और स्कुछ से मिक्स कर लेंगे कि अधा हुआ है कि बात्र फिर लिए अधा है तो गाइज ये मेरा आलू और सजीनत आधा पक सुका था तो एक काप मेने पानी डिया उसको पकने के लिए मैं अच्छे से धाग दूंगी तो मेन में देह दिया तमातर और चुता मस्ली जो और साफ करके अजा में देने के लिए रखता और भी देदिया फिर स्कॉच से मिलादिया मेरा अंजा रेडी है मैंने थोड़ा सदे दिया धनिया पत्ता उसके बार मेरा खाना रेडी झाल के लिए दिया जो और रेडी है